आज का टॉप डिफेंस अपडेट। AVNL के हैवी व्हीकल फैक्ट्री में इंडियन आर्मी के T-90S tank को T-90MS standard तक अपग्रेड कर रही है। मतलब कि पुराने T-90S tank में नए फीचर और टेक्नोलॉजी इंस्टॉल की जा रही है जो T-90MS variant में होती है। Pune based Nibe ordnance global limited को म्यूनेशन इंडिया लिमिटेड को एक लेटर ऑफ इंटरेस्ट मिला है। इसका मतलब है कि MIL ने निबे ऑर्डिनेंस ग्लोबल पर रुचि दिखाई है और उससे 2.5 लाख यूनिट 155 mm M107 खाली सेल खरीदना चाहती है और इसकी टोटल कॉस्ट 682 करोड़ होगी। इंडियन नेवी अपने future Rafale M fighter jet को INS Dega में उसका होम बेस बनाने वाली है। इसका मतलब यह है कि जब Rafale M aircraft Indian Navy को डिलीवर हो जाएंगे तो उसका primary operating base INS Dega होगा, जो विशाखापट्टनम में लोकेटेड है। चाइना के पीपुल लिबरेशन आर्मी नेवी का शिप युआन वांग 7, जो कि Yuan Wang class missile tracking ship है, अब इंडियन ओशियन में एंटर करने वाला है। इसमें एडवांस सेंसर और कम्युनिकेशन इक्विपमेंट है जो मिसाइल लॉन्च, सैटेलाइट मूवमेंट और स्पेस एक्टिविटी को ट्रैक कर सकती है। Defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने विशाखापट्टनम का दौरा किया ताकि ईस्टर्न नेवल कमांड की Defence प्रिपेयर्डनेस को रिव्यू कर सके। इस दौरान उन्होंने ईस्टर्न नेवल कमांड के ऑपरेशनल रेडीनेस और स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी का मूल्यांकन किया। सोलर इंडस्ट्री के सब्सिडरी इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड ने इंडियन आर्मी को NAGASTRA 1 loitering म्यूनेशन की डिलीवरी शुरू कर दी है। पहले फेज में 120 यूनिट की डिलीवरी की गई है, जो एक बड़े ऑर्डर का हिस्सा है, जिसमें टोटल 480 NAGASTRA 1 इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत खरीदे गए हैं। DRDO project कुसा के लिए प्रोपेलेंट कास्टिंग को प्रोक्योर कर रही है, जो कि precision guided long range surface to air missile के लिए है। यह डेवलपमेंट भारत के मिसाइल कैपेबिलिटी को इनहेंस करने और सेल्फ रिलायंस को बढ़ाने का एक प्रमुख प्रयास है। DRDO Paris France में होने वाले यूरोसेटरी 2024 में अपने सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन कर रही है। इसे भारत की अपनी डिफेंस सेक्टर में make in India and make for the world की प्रणाली को बढ़ावा देने का संकल्प दिख रहा है। AMCA fifth generation fighter jet programme में 3D printing technology का इस्तेमाल करने पर विचार की जा रही है। इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने पर कई फायदे होंगे, जैसे कि 3D printing से प्रोडक्शन के खर्चे कम हो सकते हैं और 3D printing से पार्ट्स भी जल्दी बनाए जा सकते हैं, जिससे समय की बचत भी होगी। साथ ही इस टेक्नोलॉजी से जरूरत भरी मटेरियल यूज होगी। पाकिस्तान ने हाल ही में JF-17 के क्रैश को छुपाने की कोशिश की थी, लेकिन JF-17 के पायलट इजेक्शन सीट बनाने वाली कंपनी ने इस न्यूज का खुलासा किया है। JF-17 में रशियन RD-93 engine लगी है और इस टाइप के 5 क्रैश में कम से कम 2 इंजन फेलियर के वजह से हुई है और हो सकता है कि ये क्रैश भी इंजन फेलियर की वजह से हुई हो। इस वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट में जरूर दें, बाकी लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।